दोस्तों, यूटूपर कुछ अच्छे अपडेट्स आते हैं और कुछ खराब अपडेट्स आते हैं अगर आप एक यूटूप क्रियेटर है तो आपको यूटूप के अपडेट्स जानना पहुत ज़रूर ही है अपको अपको अगर आपको अगर आपका चैनल मॉनिटाइज है तो आगे आपको सब कुछ बताने वालों इस वीडियो में इस वीडियो को पूरा एंड तक लेगना और वीडियो का ज़रा बेच्छा लगता है कहीं पर आपको वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है तो वीडियो को लेक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा अगर आपका चैनल मॉनिटाइज है तो 31 में 2021 तक अगर आप उस फॉर्म को फिल कर देते हैं तो आपको 24 परसेंट देना नहीं पड़ेगा आपको 15 परसेंट टेक्स पे करना पड़ेगा अगर आप इस अपडेट को इगनोर कर देते हैं तो यूटुब आपके यूटुब बटन होता है जो इससे भी आप आर्णिंग करते है यूटूब के एडसेंस से तो वो सारे के सारे आर्णिंग में से आपको 24% यूटूब काट लेगा मतलब टैक्स वो ले लेता है तो यहाँ पर आपको बताना चाहता हूं तो तो आप यह सुच रहोगे कि हम टैक्स क्यों द है आप आपका चैनल है तो आपके वीडियो को यूएस मतलब अमेरिका में आपके वीडियो को देखा जाता है तो वहां पर अगर वहां से आपके वीडियो पर अगर अर्णिंग होती है तो जाहर से बात है वहां पर जो बंदा आपके वीडियो को देख रहा है तो वहां प चाप 20 परसंट या फिर 15 परसंट दे सकते हैं अगर आप फॉाम को फिल कर देते हो जो भी टैक्स или इंफोर्मिशन नहीं मतला है आपको पैर्इम काड़ दूर्प आटरस वगहर अगर आप एस थिल कर देते हैं इक पर आपको कंड़ डन przede सकते हैं तो आपको मैं कहना चाहता है तो साफ साफ शब्दों में आपका monetize channel है तो भई आपकी अभी भी आपके अगर मेल पर आप जा कर देखिए आपको एक formulator आया होगा या फिर आपको करना है कि आपका AdSense को open कीजिए वहां पर आपको एक action button आएगा आपको वहां पर आपको जो tax information है सब कुछ आपको आपको feel करना है अगर आपको feel करना नहीं आता तो यूटूबर वीडियो से टेक्निकल योगी सरकी और बहुत सारे यूटूबर्स जो अभी बना है यह वीडियो वीडियो देकर आप सीख सकते है कि कैसे उस form को feel करना है कैसे हमारा pancat महाँ पर attach करना है सब कुछ महाँ पर आपको कर देना है अगर आप नहीं करते हैं तो by default में आपका चैनल चले जाएगा और हमेशा आपको 24% आपका earning कट हो जाएगा तो यह एक bad update है तो पहले ही YouTube कैसे कुछ 50-50 पाई से कट करता था बागी हमाँ आपको देता था बट अब भी यह tax पे करना पड़ेगा तो अगर आपकी आप यह सोच रहे होंगे 31 में से अगर हमारा चैनल monetize नहीं है 31 में के बाद अगर हमारा चैनल monetize होता है April में June जूलाई अगर उसके बाद next month तो क्या हमें कुछ होड़ने वाला है तो यह आपर आपको बता दू तो जब कुछ और कुछ आपको आपको आप अपलाई कर सकते हो बट आप यह कुछ ऐसा नहीं है अगर आपका चैनल monetize हो तो जाओ आप फार्म को free कर दो नहीं करेंगे तो 24% पे करना पड़ेगा tax तो इस वीडियो में बस आपको बताने के लिए यही था अगर वीडियो अच्छ लगता है तो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो चैनल को सब्सक्राइब करो मिलते हैं कुछ इस तरह के अगरे हैं वीडियो में बाबाई